नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम CDP बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्टी क्वेश्चन के सेशन आएंगे, जो कि सीटेट परीक्षा की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज्यादा से ज्यादा, जो भी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। किशोरावस्था जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन, परिवर्तन कठिन संघर्ष एवं तूफानी दौर का समय है। किशोरावस्था के संबंध में ये शब्द कहे हैं। ए है रॉस ने, बी है कार्ल ने, सी है स्टैन हॉल ने, डी है ईवी हरलॉक ने। तो क्वेश्चन में कथन दिया गया है, कथन के अकॉर्डिंग देखेंगे। क्वेश्चन पूछा है कि किशोरावस्था में या किशोरावस्था जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन, परिवर्तन, कठिन संघर्ष, तूफानी दौर और समय का होता है। तो यह शब्द किसने कहे, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग हम बात करते हैं, जब भी इस तरीके की बात आती है तो किशोरावस्था का जो सबसे ज्यादा अध्ययन किया है वो स्टैन हॉल जी ने किया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। एक शिक्षक द्वारा संवाद में बालक को अधिक सुना जाता है और कम बोला जाता है, यह संवाद होगा। ए है बाल केंद्रित, बी है बाल सुलभ, सी है बालकों के लिए उपयोगी, डी है शिक्षक केंद्रित। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक शिक्षक द्वारा संवाद में बालक को अधिक सुना जाता है और कम बोला जाता है, यह संवाद किस प्रकार का होगा, इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं, यह संवाद होगा बाल केंद्रित, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वंशानुक्रम का नियम है। ए है बीज कोश की निरंतरता का नियम, बी है प्रत्यागमन का नियम, सी है संक्रमण का नियम, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है, इस प्रकार के क्वेश्चन हैं। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वंशानुक्रम का नियम क्या है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे हम बात करते हैं वंशानुक्रम की, तो बीज कोश की निरंतरता का नियम, प्रत्यागमन का नियम, संकरण का नियम, इसको अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो आंसर होगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। सृजनात्मकता है। ए है स्वयं को अन्य बालकों से अलग करना, बी है नए एवं अमूल्य विचारों का प्रतिपादन करना, सी है स्वयं को अन्यों से बेहतर दिखाना, डी है विशेष व्यवहार करना। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सृजनात्मकता क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जब बात सृजनात्मकता की बात करते हैं तो जैसे कि यहाँ पे नए एवं अमूल्य विचारों का प्रतिपादन करना होगा, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते रहें, साथ ही साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का क्वेश्चन देखेंगे फिर।
अभिवृत्तियां और अभिरुचियां मनुष्य की जिस क्रिया वृत्ति का उपांग है वह है ए ज्ञान उपयोगियात्मक, बी है भावात्मक, सी है अवधारणात्मक, डी है क्रियात्मक। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि अभिवृत्तियां और अभिरुचियां मनुष्य की जिस क्रिया की उपांग है वह क्या है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे हम बात करते हैं अभिवृत्तियां व अभिरुचियां की जब बात होती है यह भावात्मक मनुष्य की उपांग होती है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, समायोजन करने वाले व्यक्ति का लक्षण है ए संतुलन, बी है संतुष्ट एवं सुख, सी है समाज एवं अन्य व्यक्तियों का ध्यान, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि समायोजन करने वाले व्यक्ति का क्या लक्षण है, ऐसे क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे हम बात करते हैं यहाँ पे संतुलन, संतुष्टि एवं सुख, समाज एवं अन्य व्यक्तियों का ध्यान, इस प्रकार से संतुलन व्यक्ति या समायोजन व्यक्ति का लक्षण होता है। तो आंसर करेक्ट हो गया यहाँ पे, यहाँ पे हमारा उपरोक्त सभी डी आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्याजे के मूर्त सक्रियाओं का स्तर किस अवधि में होता है? ए जन्म से दो वर्ष, बी है सात वर्ष से ग्यारह वर्ष, सी है ग्यारह से वर्ष, डी है दो वर्ष से सात वर्ष। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्याजे के अनुसार मूर्त क्रियाओं का या सक्रियाओं का स्तर किस अवधि को माना जाता है, इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं प्याजे के अनुसार मूर्त सक्रिय अवस्था का जो अवधि है या अवस्था जो मानी जाती है वह है सात वर्ष से ग्यारह वर्ष। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वह बालक पिछड़ा बालक कहलाता है जो अपने विद्यालय कार्य में अपनी कक्षा से निचली कक्षा का भी कार्य करने में सक्षम नहीं है। यह कथन है ए बिहारी का, बी है फ्राइड का, सी है वर्ट का, डी है क्रो एवं क्रो का। तो क्वेश्चन में कथन पूछा गया है, कथन एक बार और देखेंगे। क्वेश्चन कथन पूछा जा रहा है कि वह बालक पिछड़ा कहलाता है जो अपने विद्यालय कार्य करने या अपनी कक्षा के कार्य, निचली कक्षा के कार्य करने में भी अक्षम नहीं है, तो वह किस प्रकार का बालक है, यह कथन पूछा गया है। यह कथन किसके माध्यम से दिया गया है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे कि अभी बात करते हैं यह कथन वर्ड के द्वारा दिया गया है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। लेक्सिया है ए मौखिक रूप से सीखने की अक्षमता, बी ए लिखने की अक्षमता, सी ए पढ़ने की अक्षमता, डी ए गणना संबंधी अक्षमता। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अलेक्सिया क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे हम बात करते हैं अलेक्सिया है जो कि पढ़ने संबंधी विकार होता है, इसमें बच्चा पढ़ते समय थोड़ा सा अटकता है या चीजों को थोड़ा सा उल्टी सीधी पढ़ देता है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वुडवर्थ प्रतिपादक हैं एस ओ आर कारक के, बी है समृद्धता सिद्धांत के, सी है प्रयत्न एवं त्रुटि सिद्धांत के, डी है बारंबारता नियम के। तो यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वुडवर्थ किसके प्रतिपादक हैं या किस नियम के प्रतिपादक हैं, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि अभी बात करते हैं वुडवर्थ जी ने एस ओ आर थ्योरी को दिया है या एस ओ आर कारक के प्रतिपादक हैं, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जी माफ कीजिए जेड पी डी संबंधित है ए स्किनर से, बी ए प्याजे से, डी ए वाइगोत्स्की से, सी ए माफ कीजिए डी ए वुडवर्थ से। तो क्वेश्चन में जेड पी डी से संबंध पूछा जा रहा है, यह संबंध किससे है? तो जैसे बात करते हैं जेड पी सी का संबंध है वो है वाइगोत्स्की से, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अभिप्रेरणा का प्रथम संगठक कौन सा है? ए आवश्यकता, बी ए अंतर्मोद, सी ए प्रोत्साहन, डी ए अभिप्रेरक। तो यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अभिप्रेरणा का प्रथम घटक किसे माना जाता है या कौन सा है, इस प्रकार के क्वेश्चन को समझ सकते हैं। तो जैसे कि हम बात करते हैं अभिप्रेरणा का जो प्रथम घटक होता है वह आवश्यकता होती है, क्योंकि जब व्यक्ति की आवश्यकता होगी तभी व्यक्ति उसके प्रति लालसा रखेगा या उसे पाने की इच्छा करेगा, तभी वो अभिप्रेरणा से जागृत होगी। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम को तरल रूप दिया ए टॉलमैन ने, बी ए लेविन ने, सी ए थॉर्नडाइक ने, डी ए वॉटसन ने। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि अधिगम को तरल रूप किसने दिया, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं अधिगम को तरल रूप लेविन ने दिया है, तो आंसर करेक्ट हुआ है यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यापक कक्षा शिक्षण संबंधित है ए बड़े बड़े कक्षा कक्ष से, बी ए शिक्षकों की अधिकता से, डी ए छात्रों के कम होने से, माफ कीजिए सी है, डी ए कक्षा में निर्धारित छात्रों की संख्या अधिक छात्र। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि व्यापक कक्षा शिक्षण संबंधित किससे है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे व्यापक कक्षा शिक्षण संबंध है जो कि कक्षा में निर्धारित छात्रों की संख्या से अधिक छात्र, तो आंसर होगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा का अधिकार अधिनियम की निम्नलिखित में से विशेषता नहीं है। ए छह वर्ष से चौदह वर्ष, छह से चौदह आयु वर्ष मुफ्त शिक्षा, बी है प्राइवेट ट्यूशन का अंत, सी है शारीरिक दंड एवं मानसिक प्रताड़ना का निषेध, डी है निजी विद्यालयों को प्रोत्साहन। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम निम्नलिखित में से विशेषता नहीं है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है और इस प्रकार के क्वेश्चन सीटेट में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है और इस प्रकार से हमें आंसर देना होगा। पहले क्वेश्चन को बी केयरफुली पढ़ेंगे और उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है नहीं में, तो यहाँ पे तीन पॉजिटिव ऑप्शन होंगे और एक नेगेटिव होगा, वही आपका आंसर इज द करेक्ट होगा। तो जैसे कि हम बात करते हैं जब राइट टू एजुकेशन, एजुकेशन की बात की जाती है तो यहाँ पर छह से चौदह वर्ष की आयु वर्ग के बच्चों की मुफ्त शिक्षा की बात की जाती है तो ये सही होगा, क्वेश्चन में नहीं पूछा गया है। प्राइवेट ट्यूशन का अंत, इसका भी बात की जाती है। शारीरिक दंड व निषेध, इसका निषेध है, मतलब इसमें इस प्रकार की कार्य हमें नहीं करनी चाहिए। और जो नहीं होगा वो होगा निजी विद्यालय को प्रोत्साहन देना। तो राइट टू एजुकेशन में ऐसी कोई भी चीज नहीं बताई गई है कि हमें निजी विद्यालय में प्रोत्साहन देना है। तो आंसर इज करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अनुबोधन का लाभ नहीं है, यह भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। ए यह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में विद्यार्थियों को सहयोग सहयोगी बनाता है। बी है शिक्षण के दौरान शिक्षक के कार्य को बढ़ाता है। सी है यह शिक्षार्थियों के आत्मसम्मान को बढ़ाता है। डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा कि अनुबोधन का लाभ क्या नहीं है, इस प्रकार से क्वेश्चन समझाएंगे या इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे हम बात करते हैं अनुबोधन का लाभ नहीं है, नहीं के बारे में पूछा जा रहा है, तो शिक्षण के दौरान शिक्षक के कार्य को बढ़ाता है, यह नहीं होगा, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते रहे, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, शिक्षक सहायक सामग्री का को क्या लाभ प्राप्त नहीं हुआ है? ए बालकों का ध्यान केंद्रित करने में ये सामग्री सहायक हैं। बी है बालक चलचित्रों को देखते हैं और देखते हैं तो शिक्षक को बढ़ा पढ़ाना नहीं पड़ता। सी है इन उपकरणों की सहायता से अधिक शिक्षक अधिक संख्या में छात्रों की संख्याओं का समाधान एक साथ कर सकता है। डी है विस्तृत पाठ्यक्रम को थोड़े समय में पढ़ा देने से या पढ़ा देने में ये उपकरण सहायक हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि शिक्षक सहायक सामग्री का शिक्षक को क्या लाभ, प्राप्त नहीं हुआ है। तो क्वेश्चन यह भी नहीं में पूछा जा रहा है, पहले क्वेश्चन को समझना होगा और उसके अकॉर्डिंग हमें आंसर देना होगा। तो जैसे कि हम बात करती है नहीं हुआ है, ये बात की जा रही है, तो बालक चलचित्र को देखते हैं तो शिक्षक को पढ़ाना नहीं पड़ता है, ऐसा नहीं है। जब हम बच्चे को पढ़ाएंगे तो चलचित्र के बारे में बताएंगे तो सारी चीजें टीचर को वहां पे भी इन्वॉल्व होना पड़ेगा, तो पढ़ाना नहीं पड़ता, यही हमारा क्वेश्चन होगा, नहीं है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करते हैं, जो भी स्टूडेंट सीटेट परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, अध्यापन के दौरान कक्षा कक्ष में अधिगम को उन्नत बनाने के लिए शिक्षार्थियों के मध्य वाद विवाद का आयोजन कराने से अत्यधिक लाभ होता है, यह सिर्फ निम्नलिखित के अलावा। क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है, पहले ऑप्शन देखेंगे इसके। ए छात्रों को पाठ्य वस्तु समझाने में सहायता मिलती है, बी छात्रों का ध्यान अधिक केंद्रित होता है और पाठ्य वस्तु पर उन्हें चिंतन करने का अवसर उपलब्ध होता है, सी है व्यर्थ में शिक्षक एवं कक्षा का समय नष्ट होता है, डी है शिक्षक को अपने अध्यापन का सही मूल्यांकन करने व उसको उन्नत करने का अवसर उपलब्ध होता है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अध्यापन के दौरान कक्षा कक्ष में अधिगम को उन्नत बनाने के लिए शिक्षार्थियों के मध्य वाद विवाद का आयोजन कराने के लिए अत्यधिक लाभ होता है, सिर्फ एक को छोड़कर। यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है सिर्फ निम्नलिखित के अलावा, या इसको हम क्वेश्चन समझ सकते हैं कि एक को छोड़कर बाकी सबके, तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहां पर व्यर्थ में शिक्षक एवं कक्षा का समय नष्ट होता है, यह हमारा यहाँ पे सही नहीं होगा, तो यही हमारा सिर्फ एक को छोड़कर या निम्नलिखित के अलावा यही हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। बाकी यहाँ पे पॉजिटिव है, छात्रों को पाठ्य वस्तु समझाने में सहायता मिलती है, बिल्कुल सही है। छात्रों का ध्यान अधिक केंद्रित होता है और पाठ्य वस्तु पर उन्हें चिंतन करने का अवसर उपलब्ध होता है, यह भी सही है। अगर हम डीवी देखें तो डीवी पॉजिटिव में शिक्षक को अपने अध्यापन का सही मूल्यांकन करने व उनको उन्नत करने का अवसर उपलब्ध होता है, तो यह भी सही है। जो नेगेटिव में हमारा वो सही सी होगा, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फिर भी क्वेश्चन कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट सेशन में आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे किलपैट्रिक के अनुसार प्रोजेक्ट कार्य है। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। ए स्वाभाविक क्रिया, बी है सामान्य क्रिया, सी है सामाजिक क्रिया, डी है सहृदयपूर्ण क्रिया। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किलपैट्रिक के अनुसार प्रोजेक्ट कार्य क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं किलपैट्रिक के अनुसार प्रोजेक्ट कार्य है जो कि सहृदयपूर्ण क्रिया होगा, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, समीक्षात्मक चिंतन में प्रमुख रूप से विकसित होती है। ए मानसिक क्रियाशीलता, बी है सामाजिक क्रियाशीलता, सी है सांस्कृतिक क्रियाशीलता, डी है मूल्य संबंधी क्रियाशीलता। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि समीक्षात्मक चिंतन में प्रमुख रूप से क्या विकसित होती है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं समीक्षात्मक चिंतन में जो प्रमुख रूप से जो विकसित होती है वह है मानसिक क्रियाशीलता। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेगी। क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, पहले क्वेश्चन देखते हैं। कक्षा कक्ष में शिक्षक द्वारा पाठ्य विषय वस्तु पर व्याख्या देते समय ध्यान रखना चाहिए। ए व्याख्यान की भाषा सहज व सुबोध हो, बी व्याख्यान में रुचिकर युक्तियों व उदाहरणों का प्रयोग हो, सी है व्याख्यान के दौरान यथास्थापन दृश्य श्रव्य साधनों का प्रयोग हो, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कक्षा कक्ष में कक्षा कक्ष में शिक्षक द्वारा पाठ्य विषय वस्तु पर व्याख्या देते समय किस प्रकार की चीजें होनी चाहिए या ध्यान देना चाहिए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं कक्षा कक्ष में जब टीचर पढ़ाए तो वहां पे बहुत सारी चीजों को ध्यान रखना होगा, जैसे कि व्याख्यान देते समय अपनी भाषा सहज व सुबोध होनी चाहिए, ऐसी हम भाषा का प्रयोग करें जो कि छात्रों को अच्छी तरह से समझ में आ जाए। अगला देखेंगे, और टीचर को व्याख्यान में रुचिकर युक्तियों व उदाहरणों का प्रयोग करना चाहिए और व्याख्यान के दौरान यथादृश्य श्रव्य सामग्री संसाधनों का प्रयोग भी करना चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा उपरोक्त सभी, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शैशव अवस्था में किस प्रकार शिक्षण दिया जाना चाहिए? ए टेलीविजन दिखाकर, बी रेडियो सुनाकर, सी खेल द्वारा, डी चार्ट आदि दिखाकर। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शैशव अवस्था में किस प्रकार का शिक्षण दिया जाना चाहिए। तो जैसे कि हम बात करते हैं शैशवावस्था में, तो जो शिक्षण होना चाहिए वह होना चाहिए कि खेल द्वारा बच्चों को सिखाना चाहिए, क्योंकि इसमें क्या बच्चे, छोटे बच्चे होते हैं वो इंटरेस्ट लेते हैं खेलने में और खेल खेल में सारी चीजें सीख जाते हैं। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला ऑप्शन देखेंगे, पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जीरो से दो वर्ष की अवधि में बच्चा सीखता है। ए इंद्रियों के प्रयोग द्वारा यूजिंग सीन्स, बी है निष्क्रिय शब्दों को समझने के द्वारा, सी है अमूर्त चिंतन द्वारा, डी है भाषा द्वारा। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्याजे के अनुसार विकास की अवस्था दो, माफ माफ कीजिए, या जन्म से जीरो से दो वर्ष की अवधि में बच्चा किस प्रकार से सीखता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं इस वर्ष में या इस अवधि में जन्म से दो वर्ष या बोल सकते हैं जीरो से दो वर्ष की अवधि में बच्चा जो सीखता है वो अपनी गामक इंद्रियों की अवस्था से या इंद्रियों की अवस्था से सीखता है। बच्चा उन्हें चेक करके देख करके सीख पाता है या टच करके उन्हें सीख पाता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए, इंद्रियों के प्रयोग द्वारा, यूजिंग सेंस। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित है? ए है एकीकरण का सिद्धांत, बी है अंतःक्रिया का सिद्धांत, सी है अंतः संबंधता का सिद्धांत, डी है निरंतरता का सिद्धांत। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार निम्नलिखित में से किस पर या किस सिद्धांत पर आधारित है या लागू होता है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह सिद्धांत है जो कि निरंतरता का सिद्धांत। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ साथ में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, समावेशी शिक्षा इंक्लूसिव एजुकेशन अभिप्राय है। ए है विशिष्ट योग्यता वाले बालकों हेतु पृथक शिक्षा व्यवस्था, बी है एक ही विद्यालय परिसर में सामान्य बालकों के साथ विशिष्ट समूह के बालकों को शिक्षा प्रदान करना, सी है एक ही विद्यालय परिसर में पृथक कक्षाओं में सामान्य बालकों तथा विशिष्ट समूह बालकों हेतु शिक्षा व्यवस्था करना, डी है ग्रामीण क्षेत्रों में पिछड़े बालकों हेतु शिक्षा व्यवस्था करना। तो क्वेश्चन में समावेशी शिक्षा का अभिप्राय पूछा गया है कि समावेशी शिक्षा किस प्रकार की होती है, इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे, ऐसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम समावेशी शिक्षा की जब बात करते हैं, जो कि हमारी समावेशी शिक्षा होती है कि एक ही विद्यालय या परिसर में सामान्य बालकों के साथ विशिष्ट समूह के बालकों को शिक्षा प्रदान करना होता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसी बालक को अपराधी बालक कहने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी दिशा अत्यावश्यक मानी गई है? ए है बालक का पिछड़ापन, बी है माता पिता में बाल तलाक का होना, सी है पारिवारिक कलह का होना, असामाजिक कार्य जो कि सामाजिक नियमों के विरुद्ध हो या संलिप्त रहना, तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किसी बालक को अपराधी बालक कहलाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी दिशा या अत्यात्मक या दशात्मक अत्यात्मक मानी गई है? तो जैसे कि बात करते हैं कि बालक अपराधी होता है तो जैसे कि घर का एटमॉस्फेयर बहुत इफेक्टेड होता है और इस प्रकार की चीजों में जैसे कि पेरेंट्स बच्चे पर ध्यान नहीं दे पाते हैं तो इस प्रकार से बच्चा बाल अपराधी की तरफ हो जाता है या बनता चला जाता है। तो जैसे कि हम बात करते हैं दिशा या दशा अत्यात्मक मानी गई है, वह है यहाँ पे कि असामाजिक कार्य जो कि सामाजिक नियमों के विरुद्ध हो या संलिप्त रहना, तो यह बाल अपराधी बालक के करेक्टर्स हैं। तो आंसर या करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण नीति तथा शिक्षण विधि का निश्चयीकरण निम्नलिखित में से समाहित है। ए है शिक्षण व्यवस्था, बी है शिक्षण योजना, सी है शिक्षण अग्रसरण, डी है शिक्षण नियंत्रण। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षण नीति तथा शिक्षण विधि का निश्चयीकरण निम्नलिखित में से क्या है या समाहित है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं जब शिक्षण नीति व शिक्षण विधि का निश्चयीकरण की बात करेंगे तो यह शिक्षण व्यवस्था की बात हो रही है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में क्वेश्चन देखेंगे पहले यहाँ पे, एक शिक्षक अनेक उदाहरण प्रस्तुत करने के उपरांत सामान्य नियम निरूपित करता है। इस प्रस्तुति में शिक्षक ने निम्नलिखित में से किस शिक्षण सूत्र का प्रयोग किया है? ऑप्शन देखेंगे यहाँ पे, ए यहाँ पे अंश से पूर्ण की ओर, बी है सरल से जटिल की ओर, सी है विशिष्ट से सामान्य की ओर, डी है विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। तो क्वेश्चन एक बार और देखेंगे, जैसे क्वेश्चन पूछा है कि एक शिक्षक ने या एक शिक्षक अनेक उदाहरण प्रस्तुत करने के लिए या उपरांत सामान्य नियम निरूपित करता है, तो इस प्रस्तुति शिक्षक ने निम्न में से किस शिक्षण सूत्र का प्रयोग किया है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे हम बात करते हैं इस प्रकार से जब शिक्षक पढ़ाता है तो और उदाहरण प्रस्तुत, प्रस्तुत करता है तो यहाँ पे और सामान्य नियम निरूपित करता है, तो इस प्रकार से जब शिक्षण कर रहा है वो हमारा हो जाएगा विशिष्ट से सामान्य की ओर, या बोल सकते हैं विशिष्ट से थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे यहाँ। यहाँ पे शिक्षक ने जैसे कि जो भी क्रियाकलाप की है तो वो सूत्र का प्रयोग किया है विशिष्ट से सामान्य की ओर, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी, टिक कर देंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी।
सृजनात्मक अधिगम संबंधित है ए स्मृति स्तर के शिक्षण से, बी ए अवबोध स्तर के शिक्षण से, सी ए विमर्शी चिंतन स्तर के शिक्षण से, डी ए ए बी व सी तीनों से ही। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सृजनात्मक अधिगम किससे संबंधित है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं सृजनात्मक अधिगम की, तो यहाँ पे विमर्शी चिंतन स्तर के शिक्षण से होगा, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वुडवर्थ के सीखने के मुख्य नियम में से नियम का मानसिक तैयारी का नियम कहा गया है या कहा जाता है। ए तत्परता का नियम, बी ए प्रभाव का नियम, सी ए अभ्यास का नियम, डी ए आंशिक क्रियाओं का नियम। तो जैसे क्वेश्चन पूछा है कि वुडवर्थ के सीखने के मुख्य नियमों में से किस नियम को या किस नियम का मानसिक तैयारी कहा जाता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं वुडवर्थ के सीखने के जो मुख्य नियम के जो नियम है, जो मानसिक तैयारी करने का नियम कहा जाता है, वह है तत्परता का नियम। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए, क्योंकि यहाँ पे बच्चा जैसे कि तत्पर होगा सीखने के लिए, बच्चा आराम से अच्छी तरह से सीख पाएगा, यह वुडवर्थ जी ने बताया था। तो आंसर बना यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ए। तो दोस्तों सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो जैसा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।